नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मेरा नाम मीनाक्षी और आज की वीडियो में आपको ये shirt और shorts बनाना सिखाऊंगी। ये मैंने अपने टू ईयर बेबी के लिए बनाया है और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe ज़रूर से कर लेना ताकि इस तरह की वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। और मेरा इंस्टाग्राम पेज है easy stitching, आप वहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेसेस की अपडेट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। तो मैंने shirt ली है अपने बेबी की, तो जो भी सही नाप की हो आप उसे ले लें। तो यहाँ पर मैंने लेंथ का निशान नाप करके जो भी आएगा वो आप लिख लें एक पेपर पे। तो यहाँ पर लेंथ मैंने रख दी है, लिख दिया है। अब चेस्ट का यहाँ पर एक साइड से आपको नापना है, तो यहाँ पर आए 6.5 इंच, तो मैंने इसे भी नाप लिया है। अब यहाँ पर आर्म होल आप इस तरीके से मेज़र करोगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी स्लीव्स भी यहाँ पर मेज़र कर लेनी है और उसकी फिटिंग भी यहाँ पर आपको मेज़र कर लेनी है। अब यहाँ से आपको shirt को इस तरह से रखना है और शोल्डर को आपको यहाँ से नाप करके लिख लेना है। बहुत ही ईजी तरीका है अगर आपको नाप लेने में दिक्कत होती है तो। और यहाँ से आप कॉलर को इस तरीके से मिला करके कॉलर का भी नाप यहाँ पर इस तरह से ले सकते हो। दोनों कॉलर का, ऊपर और नीचे का, यहाँ पर नाप करके आप लिख लें। तो कपड़ा मैंने इस तरीके से टू फोल्ड किया है और नीचे से मैं इसे सीधा कर दूँगी। ये इसका मैंने सूट बनाया था, सूट में से बचा हुआ ये यहाँ पर फैब्रिक है, उसमें से मैं इसे बना करके रेडी करूँगी। तो दोनों साइड में यहाँ पर निशान लगा लूँगी स्ट्रेट करने के लिए। और लेंथ जितनी भी आपकी हो उसमें आपको एक इंच ज़्यादा लेना है, ठीक है। तो यहाँ से डेढ़ इंच मैं एक्स्ट्रा रखूँगी क्योंकि आगे की साइड हमारी बटन पट्टी भी लगेगी, तो उसके लिए आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है और ये केवल आपको फ्रंट पार्ट में ही लेना है। तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट ही cutting करेंगे। अब यहाँ पर आपको 1.5 इंच विड्थ लेनी है नेक की और 5.5 इंच पर आप शोल्डर का निशान लगाएं इस तरीके से। और यहाँ पर 5.5 ही हमारे शोल्डर हैं, तो यहाँ पर 6.5 इंच पर आप निशान लगाएं क्योंकि मुझे ऊपर की साइड से डेढ़ इंच यहाँ पर थोड़ा डाउन करना है, ठीक है। तो ये निशान यहाँ पर ठीक से नहीं दिख रहे हैं, तो मैं इसमें थोड़ी दूसरी चौक का यूज़ करूँगी। तो उसके बाद मैं आपको दोबारा से सिखाऊंगी सारी चीज़ें। तो यहाँ पर ये वाली मैंने चौक ली है ताकि अच्छे से ही वहाँ मार्किंग यहाँ पर दिखे, क्योंकि उस चौक से मार्किंग नहीं दिख रही थी। तो अब यहाँ पर आपको इस तरीके से यहाँ पर शोल्डर आपको डाउन करने हैं, तो डेढ़ इंच आप यहाँ पे डाउन करें इस तरीके से। और फिर यहाँ पर 5.5 रह जाएगा, ठीक है, शोल्डर हमारा। अब चेस्ट का निशान हम यहाँ पर लगाएंगे, जो भी आपका चेस्ट का आएगा, यहाँ पे 6.5 आया था तो उसका निशान लगाएंगे, वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो कमर का यहाँ पर मैंने निशान लगाया। वैसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं बच्चों में कमर का निशान लगाना, आप सीधा नीचे तक निशान लगा दें 6.5 इंच पर ही। जितना चेस्ट लिया था नीचे भी मैंने 6.5 इंच ही लिया है। और वन वन इंच एक्स्ट्रा आप यहाँ पर मार्जिन के लिए लें, वन इंच या हाफ इंच आप ले सकते हो।
और यहाँ पर इस तरीके से आपको गोलाई दे देनी है। ये हमारे आर्म होल की शेप हो जाएगी और अब इसे हम सेंटर से कट कर देंगे। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर ये कट कर देना है। ऊपर की साइड से भी हम कट कर देंगे। और ये हमारी यहाँ पर फ्रंट पार्ट की cutting हो जाएगी। तो अब दोबारा से मैंने कपड़े को फोल्ड किया है और ये जो एक्स्ट्रा हमने डेढ़ इंच लिया है ना, उसे हम अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे, क्योंकि बैक पार्ट में हमें एक्स्ट्रा नहीं लेना है। तो इसे फोल्ड करने के बाद जो डेढ़ इंच हमने ऊपर की साइड एक्स्ट्रा लिया था ना, उसे अंदर फोल्ड कर देंगे और वो छोड़ करके हमें बाकी की यहाँ पर मार्किंग कर लेनी है। तो इस तरीके से मैं बाकी सारी मार्किंग सेम ही रखनी है, हमें डेढ़ इंच ऊपर से कम करना है, जो कि हमने एक्स्ट्रा लिया था ऊपर तीरे के लिए। इसमें हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा इसलिए यहाँ पर नहीं लिया है क्योंकि हम इसके लिए अलग से तीरा कट करेंगे। shirt में अलग से कपड़ा पीछे की साइड लगा रहता है ना डबल वाला, तो वही कपड़ा हम अलग से कट करके यहाँ पर लगाएंगे। तो दो पार्ट है हमारे, हमने इस तरह से cutting किया है और जो बैक पार्ट है उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर लिया है और इसमें से मतलब जो हमारा आर्म होल है हल्का सा एक्स्ट्रा लेकर के मैंने cutting की थी। तो अब यहाँ पर कपड़े को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है, फोर फोल्ड, और यहाँ से मैं स्लीव कट करूँगी। तो स्लीव के लिए यहाँ पर मैंने जो चौड़ाई कपड़े की रखी है वो रखी है सिक्स इंच, ठीक है। और यहाँ पर लेंथ मैंने फाइव इंच रखी है स्लीव्स की। और अब इस तरह से मैं इसे सीधा मिला दूँगी और आप कितना फोल्ड आगे से करना चाहते हो उसके लिए आप एक्स्ट्रा रखें एक से डेढ़ इंच, जितना भी आप फोल्डिंग के लिए रखना चाहते हो। तीन इंच की फिटिंग है, एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम यहाँ पर। अब दो दो इंच पर दोनों साइड हम निशान लगाएंगे यहाँ पर इस तरीके से, दो इंच यहाँ और दो इंच यहाँ, और इसे सीधा मिला देंगे। और अब यहाँ से हम स्लीव में इस तरह से शेप दे देंगे और अब इसे हमें कट कर देना है। तो सिंपल तरीके से आपको ऐसे दो स्लीव कट कर लेनी है। और ये बचा हुआ फैब्रिक था इसलिए मैंने इसमें से बना दिया, और आप अलग से फैब्रिक लेकर भी बना सकते हो, बहुत ज़्यादा फैब्रिक आपका नहीं लगेगा। बहुत ही कम फैब्रिक में आपका इजीली बन करके shirt और shorts तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारी दोनों स्लीव्स हैं। अब इस तरीके से मैं इसे इसके इसे खोल दूँगी और इसके अंदर दूसरी स्लीव रख दूँगी और इसे मैंने इस तरह से फ़ोल्ड किया। और अब यहाँ पर ये जो चौड़ाई है ना हमारे कपड़े की, इसके बिल्कुल सेंटर में हल्का सा हम यहाँ पर हाफ इंच की शेप दे देंगे, हाफ इंच अंदर को लेकर के शेप दे देंगे इस तरीके से। और ये मैंने दोनों एक साथ इसलिए रखे ताकि दोनों में एक साथ ही शेप आ जाए। अब यहाँ पर shorts की हम cutting करेंगे। कपड़ा मैंने टू फोल्ड कर रखे करके रखा है, ऊपर से डेढ़ इंच लिया इलास्टिक के लिए। तो अब यहाँ पर ये निशान करने के बाद हम 8.5 इंच पर ये निशान लगाएंगे और अब इसे सीधा इस तरीके से मिला देंगे।
और नीचे की साइड से यहाँ पर आप जितना फोल्ड रख करना चाहते हो नीचे की साइड से उतना चौड़ा आप कपड़ा रख सकते हो, एक या डेढ़ इंच। और अब यहाँ से हम एट इंच पर ये मार्क करेंगे और यहाँ से एट इंच पर या एट पॉइंट फाइव इंच के आसपास आप यहाँ पर मार्किंग करें। ये हमारे आसन की हो जाएगी और वन इंच हम आगे की साइड से बढ़ा देंगे और यहाँ पर गोलाई दे देंगे। और फिटिंग के आपको जितना भी आपका यहाँ पर फिटिंग का है सेवन इंच है यहाँ पर, तो सेवन इंच पर निशान लगा के हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया और इसे इस तरीके से मैं यहाँ पर मिला दूँगी और इसे कट कर दूँगी। और ऊपर की साइड से भी हम इसे कट कर देंगे। तो shorts की यहाँ पर हम cutting कर रहे हैं। तो एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट हम सेम इसी तरीके से कट कर लेंगे और यहाँ पर हमारे shorts की cutting हो गई है। तो अब इसे हम स्टिच करेंगे। तो कपड़े को आपको इस तरीके से रखना है, एक फैब्रिक के ऊपर दूसरा फैब्रिक रखना है और फिर यहाँ से आपको इस तरह से हाफ हाफ इंच की दूरी पर स्टिच कर देना है। दोनों साइड आपको इसी तरीके से स्टिच करना है। और आपको यहाँ पर कहीं पर भी समझने में दिक्कत होती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लेना, या मेरा इंस्टाग्राम पेज है Easy Stitching, आप वहाँ पर भी मुझे डीएम कर सकते हो। तो ये करने के बाद सिलाई आप बीच में भी एक बार करें ताकि हमारी सिलाई पक्की हो जाए। अब नीचे की साइड से आपको इस तरीके से फोल्ड कर देना है और इसे भी आपको सिलाई कर लेनी है। Shorts बनाना बहुत ज़्यादा इजी है, काफ़ी कम कपड़े में आप बना करके तैयार कर सकते हो। और बेबी की आपको किसी भी तरह की अगर ड्रेस आपको चाहिए, tutorial चाहिए, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फ़ोटोज़ भेज सकते हो ताकि मैं देख करके उस पर वीडियो बना पाऊँ। या आपका कोई भी रिक्वेस्ट हो तो आप मुझे वहाँ पर फ़ोटो भेज सकते हो या मुझे डीएम करके बता सकते हो, तो मैं उस पर सेपरेट वीडियो बना दूँगी। तो यहाँ पर आपको इस तरह से स्टिच करना है और दोनों साइड हम इसी तरीके से स्टिच कर देंगे कुछ इस तरह से। और अब यहाँ पर फिटिंग की आपको सिलाई कर देनी है। तो एक साइड से सिलाई ले जा कर के दूसरी साइड तक आपको इस तरह से करनी है। तो अब यहाँ पर हम बेल्ट के लिए जो हमने निशान लगाया था डेढ़ इंच, उसे इस तरीके से फोल्ड करके स्टिच कर देंगे। तो ऊपर बेल्ट के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच रखा है क्योंकि जो मेरी इलास्टिक है वो एक इंच चौड़ाई की है। तो आपकी इलास्टिक जितनी भी चौड़ी होगी ना उससे आधा इंच आपको ज़्यादा रखना है कपड़ा, ठीक है, इसलिए मैंने डेढ़ इंच लिया। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जगह छोड़ी है ताकि मैं इसमें इलास्टिक डाल सकूँ। तो आपके बेबी की जो भी कमर होगी उस हिसाब से आपको इलास्टिक लेनी है और फिर इसमें इस तरह से करके आपको दो से तीन सिलाई लगानी है। और ये जो बची हुई जगह थी यहाँ पर भी आपको सिलाई कर देनी है और इसे बंद कर देना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर भी सिलाई कर देंगे। और अभी सिर्फ आपको एक सेंटर में सिलाई और लगानी है, बिल्कुल बराबर से खींच करके।
तो ये पूरी सिलाई करने के बाद हमारे इलास्टिक ऊपर की रेडी हो जाएगी। तो ये shorts हमारा बन करके इस तरह से तैयार हुआ है। बहुत ही ब्यूटीफुल बना है, बहुत कम समय में। इजी तरीका है, आप इस तरह से ज़रूर से बनाएं। अपने बेबी गर्ल या बेबी बॉय के लिए आप इस तरह से बना सकते हो। यहाँ पर कपड़ा मैंने टू फोल्ड करके रखा है और ये मैं तीरे के लिए यहाँ पर कपड़े को कट करूँगी। तो यहाँ पर लंबाई का निशान लगाया पौने छः पर इस तरीके से, और यहाँ से हम लेंगे साढ़े चार इंच और इस तरीके से आपको ये सीधा ऐसे मिला देना है। तो अब यहाँ से डेढ़ इंच पर ये निशान लगाएंगे सीधा, क्योंकि शोल्डर हमने डेढ़ इंच डाउन किए थे। और यहाँ से सवा दो इंच पर लगाएंगे और इस तरीके से हम नेक रेडी करेंगे और ये शोल्डर इस तरह से हम डाउन कर देंगे और यहाँ से हम इसे कट कर देंगे। ये इस तरीके से आपको कट कर देना है। चाहे तो आप इसे आपका जो फ्रंट पार्ट था उसके ऊपर रखकर भी सेम ऐसे ही कट कर देना है। और एक पार्ट हम और कट कर देंगे। ये सेम वही साइज़ है जो हमने फ्रंट पार्ट में ऊपर की साइड से कट किया था, बस आपको इसकी लेंथ कम रखनी है। तो इस तरीके से हम ये दो पार्ट में कट करके इसे तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर पॉकेट के लिए हमने लिया है, हमें पॉकेट जो रेडी चाहिए वो चाहिए चार इंच की लंबाई और 3.5 इंच की चौड़ाई। तो हम इसमें आधा आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे और साइड से हम फोल्ड कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम नेक का निशान लगा लेंगे, ये भी डेढ़ इंच पर ही है, और एक मार्क हम सीधा इस तरीके से लगा देंगे और यहाँ पर हम इसे कट कर देंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसमें भी नेक हमें सेम ही रखना है, पौने दो इंच की चौड़ाई और डेढ़ इंच की लंबाई। अब यहाँ पर डेढ़ इंच पर एक निशान लगाएंगे और जो पॉकेट की चौड़ाई है, मतलब पॉकेट की जो यहाँ पर चौड़ाई हमने चार इंच रखी थी और लंबाई यहाँ पर 3.5 इंच, तो उसका मार्क हम यहाँ पर लगा देंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और वहाँ पर हम अपने पॉकेट का यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। तो ये देखिए मार्क यहाँ पर करने के बाद इस तरीके से, और नीचे की साइड से हल्का सा उसे शेप भी देते हैं हम पॉकेट को, तो हाफ इंच यहाँ से और हाफ इंच यहाँ से दूसरी साइड से, ठीक है। इस तरीके से हम हल्की हल्की यहाँ पर शेप दे देंगे। और इसी तरह से जो हमने पॉकेट कट की है उसे भी आपको प्रेस से तैयार करके रख लेना है। तो कपड़े को हम इस तरह से अलग करेंगे यहाँ पर और इसे आप नाखून से प्रेस करके अच्छे से सेट कर लें इस तरीके से दोनों फैब्रिक को।
ये अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड हो गई, हमारी बटन पट्टी है shirt की। और इसे मैं हटाऊंगी तो यहाँ पर जो हमने पीछे मार्क किया था वहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर हमें मार्किंग दिख रही है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर निशान लगा लूँगी ताकि हमें पॉकेट लगाने में दिक्कत ना हो। तो ये मार्किंग यहाँ पर हो गई है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर पॉकेट को चारों तरफ से प्रेस करके सेट कर लिया है इस तरीके से। केवल अभी इस पर मैंने प्रेस ही की है और जो इस तरह से ये हम यहाँ पर अटैच करेंगे। तो उससे पहले एक सिलाई हमें यहाँ पर करनी है, तो इसमें सीधा इस तरीके से खोल दूँगी ऊपर की साइड से और एक सिलाई मैं इसके ऊपर लगा दूँगी। ये बाहर की साइड है, कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पर सिलाई करनी है। और अब इसके बाद इसे हम अच्छे से अंदर की साइड मोड़ करके सेट कर लेंगे। चाहे तो आप इस पर दोबारा से प्रेस कर दें ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो कुछ इस तरह से होगा। अब इसे जो आपने मार्किंग की थी उसके ऊपर रख कर के आप यहाँ पर इसे सिलाई कर दें। इस तरह से आपको रखना है और फिर यहाँ से उल्टी साइड से हमें सिलाई करनी है इस तरह से ले जा करके, और फिर दोबारा नीचे ले करके आना है ऐसे, और इस तरीके से इसे सिलाई को हमें कर देना है। और ऊपर तक इस सिलाई को लेकर के जाना है और यहाँ पर हमें डबल सिलाई करनी है। वापस नीचे को लाएंगे तो ये हमारी पॉकेट यहाँ पर अटैच हो गई है। और अब यहाँ पर जो हमने तीरा कट किया था उसका हम सेंटर बनाएंगे और जो हमारा बैक पार्ट है उसे रखेंगे, इसमें भी हम सेंटर बनाएंगे। हल्का कट हम सेंटर में लगा लेंगे। अब सेंटर को ध्यान रखते हुए एक पार्ट हम इसके नीचे की साइड रखेंगे और एक पार्ट हम इसके ऊपर की साइड रखेंगे। और ध्यान रहे मैं कपड़े को किस तरीके से रख रही हूँ वो आप ध्यान से देखना। एक कपड़ा हमने इसके ऊपर रखा और एक हम इसके नीचे की साइड रखेंगे, ठीक है, इस तरह से। और अब यहाँ पर हम हाफ इंच की दूरी पर स्टिच कर देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने स्टिच कर दिया है। अब इसे हम सीधा करेंगे इस तरह से। इसे आप अपने नेल की हेल्प से इस तरह से सेट कर सकते हो या फिर आप प्रेस भी इस पे कर सकते हो। और एक सिलाई इसके ऊपर आपको लगानी है, तो एक सिलाई हम इसके ऊपर लगा देंगे।
इस तरीके से। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। ये फैब्रिक आप एक्स्ट्रा कट कर सकते हो, मतलब एक्स्ट्रा ले सकते हो, पर कम ना रहना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने इस तरीके से इन दोनों कपड़ों को रखा है, फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट के साथ। और अब आपको ये इस तरीके से अटैच करना है, इसे आप ध्यान से देखना, ठीक है। किस तरह से रखा है वो देखो आप। अब हमें इसे इस तरीके से रखना है और ये जो हमारा दूसरा वाला तीरा है इसे इसके ऊपर रखना है ऐसे। अब इस तरीके से रख कर के आपको यहाँ पर ये हाफ इंच पर सिलाई करनी है। इसे जो सिलाई करने का तरीका है उसे थोड़ा सा ध्यान से आप देखना। इससे हमारी जो सिलाई है ना वो अंदर की साइड चली जाएगी और बाहर से फिनिशिंग आ जाएगी दोनों साइड से। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर रेडी होगा, ये देखिए इस तरीके से। और फिर एक सिलाई आपको इसके ऊपर भी करनी है। अब दूसरी साइड भी मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी। ये जो कपड़ा हमने इस तरीके से रखा हुआ है ऐसे एक साइड, अब जो दूसरी साइड का हमारा तीरा है उसे हम इसके ऊपर रखेंगे ऐसे ले जा करके, ठीक है। ध्यान से देखना इस तरह से। और फिर यहाँ पर हम हाफ इंच पर निशान यहाँ पर सिलाई कर देंगे। तो सिलाई होने के बाद कुछ इस तरह से होगा। आप इसे इस तरह से खोल देना और एक सिलाई हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यहाँ पर रेडी होने के बाद। ये देखिए ये इस तरह से कुछ ऐसे दिखाई देगा यहाँ पर। और यहाँ पर मैं ये सिलाई कर दूँगी दोनों साइड। एक साइड की मैंने सिलाई कर दी, अब दूसरी साइड में हम इसी तरीके से सिलाई करेंगे। इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। तो देखिए दोनों साइड मैंने यहाँ पर सिलाई कर दी है। अब यहाँ पे ये जो हमने फैब्रिक यहाँ पर बटन पट्टी के लिए रखा था, हल्का सा हम अंदर की साइड फोल्ड करके इसे भी यहाँ पर सिलाई करेंगे। इस तरीके से आपको दोनों साइड से सिलाई करके रेडी कर लेना है। मैंने कोशिश की है आपको अच्छे से समझाने की, पर कहीं पर आपको अगर समझने में दिक्कत होती है तो आप मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ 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 सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है। और यहाँ पर देखिए दोनों साइड मैंने सिलाई करके इस तरीके से रेडी कर दिया है। अब यहाँ पर बाजू भी मैंने आगे से फोल्ड कर दी है। अब ये जो बाजू है ना, यहाँ से सीधी साइड से हम हल्का सा कपड़ा इस तरीके से अंदर करके और फिर यहाँ पर स्टिच करेंगे, क्योंकि फिनिशिंग वाली हमारी, जो हमारी shirt होती है उसमें फिनिशिंग वाली सिलाई होती है, अंदर की साइड से भी दिखती नहीं है, इनविजिबल टाइप में होती है। तो उसके लिए आपको इस तरह से सिलाई करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको वही वाला तरीका बता रही हूँ, आप सिंपल भी सिल सकते हो पर ये तरीका थोड़ा प्रोफेशनल है। तो इस तरह से सिलाई करने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से कपड़े को पकड़ना है और यहाँ पर सेंटर बना लेना है। ऐसे इस तरीके से मैं निशान लगा दूँगी यहाँ पर, और बाजू को भी आपको फोल्ड करके यहाँ पर सेंटर का निशान लगा देना है इस तरीके से। और ये निशान यहाँ पर लगाने के बाद आपको निशान से निशान मिला कर के इसे अटैच करना है। अटैच करने का तरीका भी मैं आपको अभी बताऊंगी। ये देखिए, निशान से निशान आपको मिलाना है और फिर आपको बाजू अटैच करनी है अपनी shirt के साथ। तो यहाँ पर आपको बाजू इस तरीके से रखनी है। मैं पास से दिखा देती हूँ। ये जो हमने सिलाई की है ना, इसे थोड़ा सा दूर रख कर के आपको सिलाई करना है। लगभग एक पैर की सिलाई आपको यहाँ पर छोड़ करके तब सिलाई करनी है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई करेंगे, अपनी बाजू को shirt के साथ अटैच कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर सिलाई हो गई है। और अब देखना, यहाँ पर सिलाई करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये देखिए इस तरीके से। तो ये जो हमने जगह छोड़ी है ना, अब इसे आप इस तरह से सीधा करें। ये देखो इस तरह से दिखाई देगा अंदर की साइड से। और अब यहाँ पर आपको सीधा रखना है और यहाँ पर इस तरह से आपको सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड आपको इसी तरीके से बाजू अटैच करनी है। बहुत ही इजी तरीका है और फिनिशिंग के साथ आपको ये सिलाई करनी है। तो ये कुछ इस तरह से तैयार होगा। यहाँ पर अंदर की साइड से कुछ ऐसे दिखाई देगा और बाहर से ये कुछ इस तरह से फिनिशिंग वाली हमारी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। तो बाजू भी हमने यहाँ पर अटैच कर ली है। अब फिटिंग की आपको मार्किंग कर देनी है और फिटिंग की भी आपको यहाँ पर सिलाई करनी है। तो दोनों साइड आपको मार्क कर देना है और हम यहाँ पर सिलाई कर देंगे। तो दोनों साइड आपको इसी तरीके से सिलाई कर देनी है। नीचे की साइड से अब आपको फोल्ड करना है। तो एक साइड से यहाँ पर फोल्ड करके हम दूसरी साइड तक पूरे में सिलाई कर देंगे। तो इस तरीके से आपको पूरे में नीचे की साइड से भी सिलाई कर लेनी है।
तो यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा फोल्डिंग के लिए नहीं लेना है, हल्का सा ही फोल्ड करना है। तो मैं यहाँ पर कॉलर कट करूँगी, उसके लिए मैंने फ्यूजिंग पेपर लिया है, यहाँ पर उसे टू फोल्ड कर दिया है। और अब यहाँ से मैं लगाऊँगी सवा एक इंच पर और ये डेढ़ इंच पर निशान लगाऊँगी। और यहाँ पर आप अपना कॉलर नाप लें, ठीक है, सीधा मैं निशान लगा दूँगी। आपकी shirt का आपको कॉलर नाप लेने ऊपर से भी और जो नीचे की साइड होता है उसे भी, दोनों आपको नाप करके लिख लेने हैं। तो ऊपर का जो यहाँ पर कॉलर है वो है ग्यारह इंच और नीचे का है बारह इंच, ठीक है। नाप करके मैंने उतना ही लिया है। अब यहाँ से मैं निशान लगा दूँगी नाप करके। अब यहाँ से हाफ इंच आपको ऊपर की साइड करना है क्योंकि हमें कॉलर का शेप देना है, तो हल्का सा ऊपर की साइड को हम इस तरीके से शेप दे देंगे। और अब यहाँ पर नीचे की साइड का जो हमारा कॉलर है, क्योंकि नीचे बारह इंच है तो यहाँ पर मैंने छः इंच नाप करके निशान लगा दूँगी। और ये निशान थोड़ा गलत लग गया ऊपर की साइड, अब नीचे की साइड को आपको ये निशान लगाना है, ठीक है। और अब यहाँ से इस तरीके से ये निशान हमारा इस तरीके से आएगा, ठीक, बाहर की साइड नहीं अंदर की साइड। अब जो नीचे वाला है हमारा कॉलर जो बारह इंच का है उसे हमें इस तरीके से ऐसे शेप दे देनी है। और अब इसे हम कट कर देंगे अलग अलग। नीचे का कॉलर हमारा इस तरीके से कटेगा, हल्का सा नीचे की साइड शेप दे करके, और ऊपर का कॉलर हमारा इस तरीके से कटेगा। तो दोनों कॉलर हमारे कुछ ऐसे हो जाएंगे। और अब इस तरह से मैंने इसे कपड़े के ऊपर चिपका लिया है, प्रेस करके ही चिपक जाता है। और दो फैब्रिक आपको इस तरह से सेम साइज़ के कट कर लेने हैं और फिर आपको ऐसे इसे स्टिच करना है। तो आपको इस तरीके से इसे स्टिच कर लेना है। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैं यहाँ पर कट कर दूँगी। नीचे की जो, नीचे का जो फैब्रिक है वो भी आपको उतना ही लेना है जितना कि हमारा ये पहले वाला फैब्रिक है, ठीक है। अब यहाँ पर हल्के हल्के कट लगाएंगे क्योंकि नीचे की साइड से यहाँ थोड़ा घुमाव है, ताकि फिनिशिंग से हमारा यहाँ पर कॉलर सेट हो। तो कॉलर को आपको इस तरह से सीधा कर लेना है और जो कोने हैं वो बहुत अच्छे से निकाल देने हैं आपको, और फिर इसके ऊपर आपको सिलाई कर देनी है। तो कॉलर बनाने में कोई दिक्कत नहीं हुई, जो भी आपकी shirt के कॉलर होंगे सेम आपको उतने ही साइज़ के नाप करके और तब कट करने हैं। तो यहाँ पर ये इस तरह से हमने सिलाई कर दी है। और अभी जो दूसरे वाला है हमारा कॉलर, इसे भी मैंने इसी तरह से प्रेस करके चिपका लिया फैब्रिक के ऊपर, और यहाँ से हम ऐसे इसे स्टिच कर देंगे। तो ऊपर की साइड से मैंने यहाँ पर स्टिच किया है।
और इसे इस तरह से करके मैं यहाँ पर कट लगा दूँगी बीच में। और सेम इसी तरह से एक और फैब्रिक मैंने कट कर लिया है, इसे मैं इसके नीचे की साइड रखूँगी और इसे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैं कट कर दूँगी। और यहाँ पर सेंटर का मैंने निशान लगा दिया है। अब मैं इस तरीके से इसे रखूँगी। ये देखिए, हम एक फैब्रिक को नीचे रखेंगे, एक को ऊपर रखेंगे और यहाँ पर हमें इसे सिलाई कर देनी है। तो इस तरीके से हमने इसे सिलाई कर दी है। अब इसे हम सीधा करेंगे फैब्रिक को। तो ये देखिए, ये सिलाई होने के बाद एक सिलाई हम यहाँ पर भी कर देंगे। ये जो मैंने पहले नेल से इसे सेट कर लूँगी, फिर एक सिलाई मैं इसके ऊपर कर दूँगी। ठीक है, सिलाई करने के बाद अब हमें अपनी shirt लेनी है और सेंटर में यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है। और यहाँ पर आपको इस तरीके से आपको इसमें भी सेंटर बना लें, सेंटर को सेंटर से मिलाना है। इस तरह से आपका जो भी यहाँ पर मार्किंग है वो आप लगा लें जितना आपका कॉलर आएगा। और दोनों को बिल्कुल बराबर से मिला करके दोनों साइड हम चेक करेंगे। और अब यहाँ से सेंटर से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और एक साइड तक हम इस तरीके से सिलाई ले जा करके और फिर जहाँ तक हमारी हमने फ्यूजिंग पेपर लगाई थी या बुकरम जो भी यूज़ करो, आप वहाँ तक आपको ये सिलाई लगानी है। दूसरी साइड भी आपको इसी तरीके से लगानी है। तो दोनों साइड आपको ये इस तरह से अटैच कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अभी देखिए आपको इस तरह से इसे उल्टा कर लेना है। अब यहाँ पर ये जो हमारे फ्यूजिंग पेपर है या आप बुकरम यूज़ करोगे तो जो आपकी बुकरम है इसके शेप के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सिलाई करनी है। इससे फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। यहाँ पर आपको फिनिशिंग का थोड़ा सा ध्यान देना है और इस तरह से यहाँ पर इसे सिलाई करनी है। नीचे के फैब्रिक को आपको ऐसे अंदर की साइड अच्छे से ले जा कर के नीचे तक आप सिलाई कर दें, फिर वापस ले जा कर के ऊपर की साइड सिलाई लाएं। दूसरी साइड भी आपको इसी तरह से करना है। देखिए कपड़े को ऐसे रखना है, फिर सिलाई आपको नीचे तक कर देनी है। तो इस तरीके से आपको रखना है फैब्रिक को।
और फिर यहाँ पर आपको सिलाई करनी है बिल्कुल आपको बुकरम के शेप के अकॉर्डिंग। तो डबल सिलाई मैं यहाँ पर करूँगी। तो ये कुछ इस तरह से हमारी सिलाई हो जाएगी। अब आपको इसे सीधा कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक मैं यहाँ पर हल्का सा कट कर दूँगी। तो सीधा करने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। और अब यहाँ पर आपको एक सिलाई यहाँ पर कर देनी है, ठीक है। इसे आप अच्छे से फिनिशिंग के साथ आपको ये सिलाई करनी है। तो यहाँ से सिलाई करना मैं शुरू करूँगी और ऊपर तक इस तरीके से ले जा कर के पूरे में आपको दूसरी साइड भी सिलाई करनी है। ये देखिए, यहाँ तक पूरे में सिलाई आपको करनी है। तो ये सिलाई मैंने यहाँ पर कर दी है और हमारे कॉलर इस तरह से बहुत ही फिनिशिंग के साथ अटैच हो गए हैं। और ये हमारी shirt कुछ इस तरह से बन कर के तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल ये shirt बनी है और यहाँ पर हम बटन लगा देंगे जो भी आपको पसंद हो। तो इस तरह से हमारी shirt यहाँ पर रेडी हो गई है और इसके साथ जो shorts हैं वो भी हमने पहले रेडी कर लिया था। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना और मेरी वीडियो को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो आप subscribe भी कर सकते हो ताकि आपको इस तरह की वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो फाइनल लुक ये कुछ कुछ इस तरह से आएगा। और आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।